तो नए पेज पर स्टार डाल के नई हेडिंग आपको डालनी है, derivation of savings curve from consumption curve. Derivation of savings curve from consumption curve. तो आपको शायद ये लगे कि सर ये कौन सी मेन हेडिंग है, ये ये कौन से टॉपिक का पात्र है। तो ये अभी भी हमारे पुराने ही पढ़े हुए टॉपिक्स का ही एक भाग है, लेकिन अलग से हमने स्टार डाल के इसको हेडिंग डाली। तो टेक्निकली हम एडी पूरा खत्म कर चुके हैं और एएस पूरा खत्म कर चुके, तो उसी से ही संबंधित ये एक सब टॉपिक की तरह समझ लो। लेकिन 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 ये टॉपिक जो है ये हंड्रेड परसेंट क्या है, मतलब इंपॉर्टेंट तो है ही है, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में करके जाना है, ठीक है। तो चार नंबर का या छह नंबर का इसका क्वेश्चन पक्का आएगा, derivation of savings curve from consumption curve. तो पहले हिंदी में इस टॉपिक का मतलब बता देता हूं। डेरिवेशन का मतलब होता है जब आप कोई चीज डिराइव करते हो, मतलब निकालते हो। जैसे आपने कुएं में बाल्टी डाली और रस्सी खींच के आपने पानी निकाला, तो वो भी एक तरह से डेरिवेशन है, you are deriving something from something. तो यहां पर वो ये कह रहा है कि Derivation of Savings Curve, इसका मतलब टॉपिक कह रहा है Savings Curve निकालो, Savings Curve निकालो, किसमें से निकालो, फ्रॉम Consumption Curve. कह रहा है Consumption Curve में से निकालो। तो मतलब कितना चटपटा टॉपिक बन गया। अभी तक हमने वैसे तो कर्व बना रखे हैं, दोनों के डायग्राम भी बना रखे हैं, आपको याद भी होना चाहिए, लेकिन टॉपिक वो ये कह रहा है कि derivation of savings curve from consumption curve, मतलब Consumption Curve से Saving Curve निकाल के दिखाओ। तो इसीलिए बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। तो इसको हम करेंगे आपके साथ साथ। तो पहले सबसे पहले इसमें डायग्राम बनाना होता है हमको एक सुंदर सुंदर, ठीक है, मेरे साथ साथ ही आप बनाते चलना। Origin, X axis, Y axis. तो एक्स एक्सिस पे क्या लिखना है, इनकम, और वाई एक्सिस पे कंजम्पशन।
तो हमको एक Consumption Curve बनाना है, ठीक है, हमको एक Consumption Curve बनाना है। तो Consumption Curve याद है कैसे बनता था? मतलब 60 से शुरू होता था, थोड़ा थोड़ा याद होगा आपको, और उसके बाद कांस्टेंट रेट से ऊपर ऐसे बढ़ जाता था। तो ये हो गया हमारा Consumption Curve, ठीक है। तो आप भी ऐसी बना लो। अब लिखने की जरूरत नहीं होती बार बार कि 60 लिखना ही है, बस दिखा दिया कि ऊपर से शुरू हो रहा है, उसको बार बार लिखने की जरूरत नहीं है कि 60 से ही शुरू हो रहा है। तो अब ये तो बड़ा असंभव है, और ये तो मतलब मेरे को तो बताते बोलने में हँसी आ रही है, तो मैं आपसे पूछूँ कैसे कि मैं ये कह रहा हूँ ये कर्व दे रखा है हरे रंग का, अब इसमें से खींच के निकालो, Savings Curve निकालो इसमें से, तो मतलब कितनी अजीब सी बात नहीं होगी कि इसमें से निकालने को कह रहा है Savings Curve, लेकिन करना तो पड़ेगा भाई, कीन्स महोदय की कहानी है। तो हमको बिल्कुल इस डायग्राम के बिल्कुल एग्जैक्ट नीचे, एग्जैक्ट नीचे का मतलब है बिल्कुल एक्स एक्सिस की डंडी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की डंडी वाई एक्सिस से मैच करनी चाहिए, बिल्कुल उसके नीचे एक और डायग्राम बना लो ताकि वाई एक्सिस की लकीरें बिल्कुल उससे मैच करें और एक्स एक्सिस तो खैर कर ही जाएगा। तो एक और डायग्राम बना लेते हैं, X axis Y axis, X axis पर इनकम लिख लेते हैं और वाई एक्सिस पर क्या लिखेंगे बताओ, Savings. तो हम ये कह रहे हैं कि हम नीचे Savings Curve डिराइव करेंगे अभी थोड़ी देर में, तो ये हम करके दिखाएँगे। तो मैं पहले आपको बोल बोल के सिखा सिखा के करवाऊँगा, फिर उसको अंग्रेजी में लिखना पड़ता है, वो ज्यादा मुश्किल काम है। चलो तो अब नीचे का डायग्राम तो अभी खोखला है, खाली है, बस एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस लिखे हुए हैं, उसमें कुछ भी नहीं अभी हम कर सकते। और ऊपर हमको एक Consumption Curve दे रखा है और बस फिलहाल मतलब ये हमने बना लिया है। तो Consumption Curve हमें दे रखा है, गिवन है, और हमको Savings Curve को डिराइव करना है। तो अगर आप लिखना चाहते हो, मतलब अपने फ्यूचर रिवीजन के लिए, कई बार बाद में भूल जाते हैं हम, तो बस ऐसे ही लिख लो बेसिकली कि हमको ये गिवन है, एक प्रकार से ऐसा समझ लो कि हमको ये कर्व गिवन है और इसकी मदद से, मैं हिंदी में लिख देता हूं, इसकी मदद से हमें क्या निकालना है बताओ, Savings Curve. तो इसकी मदद से वी आर डिराइविंग, मतलब हम निकाल रहे हैं, क्या निकाल रहे हैं, Savings Curve. तो ये पूरा मतलब टॉपिक अपने आप में बन गया कि भाई हमें Consumption Curve दे रखा है, वो गिवन है और हम Savings Curve निकाल रहे हैं। ये एक टॉपिक बन गया 4 नंबर के लिए इंपॉर्टेंट। चलो तो सर अब आप बताओ, कौन बच्चा बताएगा कि क्या करें, कैसे निकालें?
क्या करें, कुछ नहीं पता। चलो तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूं, मदद करता हूं, ताकि धीरे धीरे बताऊंगा, ताकि आपका ब्रेन बुद्धि जो है उसको थोड़ा सा ब्रेनस्टॉर्मिंग करे। तो हम एक काम करते हैं, इसको एक लेवल मार्क कर देते हैं, ए नाम दे दो इसको आप, ए। तो ये एक लेवल बन गया ओ ए। ओ ए बोलेंगे तो आपके दिमाग में ये इंटरसेप्ट अब नजर आना शुरू हो जाएगा, है ना। मैं मार्क भी कर देता हूं। तो हमने इसको नाम दे दिया ए। तो अब इस पूरे इंटरसेप्ट को आप क्या बोल सकते हो, मतलब ओ ए। तो मैं ओ ए बोलूंगा तो आपके दिमाग में ये शेडेड एरिया आ जाएगा ओ ए, ठीक है। तो ओ ए का मतलब है कि ये जो पूरा एरिया है या ये जो पूरा लिमिट है, ये क्या डिनोट कर रही थी, ऑटोनॉमस कंजम्पशन डिनोट कर रही थी। तो हम इसको सी बार भी लिख सकते हैं, तो लिख लेते हैं सी बार, ठीक है। तो अब देखो, अब कंजम्पशन से सेविंग निकालने के लिए कम से कम मैं एक बात जो श्योर हूं वो ये कि जीरो इनकम पर जितनी कंजम्पशन होती है पॉजिटिव, उतनी ही सेविंग्स नेगेटिव होगी। ये बात तो हम श्योरिटी से कह सकते हैं, क्योंकि अगर मान लो जीरो इनकम पे कंजम्पशन होती हंड्रेड तो हमारी सेविंग्स होती माइनस हंड्रेड। अगर हमारी कंजम्पशन होती सिक्सटी, जो हम शुरू से लेके चल रहे हैं, तो हमारी सेविंग्स कितनी होती, माइनस सिक्सटी। तो मैं एक चीज तो डिराइव कर ही कर सकता हूं, अब नीचे आ जाता हूं, मैं एक चीज तो डिराइव कर ही कर सकता हूं, वो ये कि अगर मुझे ये पता है कि कंजम्पशन के कर्व में पॉजिटिव वाला जोन जो है वो ओ ए है, है ना, पॉजिटिव वाला जोन ओ ए है, तो एक चीज तो मैं हंड्रेड परसेंट डिराइव कर सकता हूं, वो ये कि सेविंग्स में नेगेटिव वाला जोन जो होगा वो बिल्कुल ओ ए के बराबर होगा। तो जितना ओ ए पॉजिटिव होगा उतना मैं कह सकता हूं कि ओ ए, इसको नाम डैश दे देते हैं, ओ ए डैश, क्योंकि सेम नाम नहीं देना चाहिए ना, ओ ए तो ऊपर वाला हो गया, तो इसको हम कह सकते हैं ओ ए डैश। तो जितना ओ ए ऊपर की तरफ पॉजिटिव में होगा उतना मैं कह सकता हूं कि ओ ए डैश नीचे की तरफ नेगेटिव में होगा। यह बात तो हम हंड्रेड परसेंट श्योरिटी से कह सकते हैं। क्या आप इसमें सब मुझसे सहमत हो? इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस ओ ए डैश को क्या बोलेंगे सिंबल में? डिससेविंग्स तो अंग्रेजी में हो गया, सिंबल में, सिंबल में बोलेंगे मैडम माइनस सी बार। तो इसके ब्रैकेट में लिख लो, इसको सिंबल में क्या बोलेंगे, माइनस सी बार। समझ आ गया लिंक? ऊपर वाला क्या था बोल लो एक बार, पॉजिटिव सी बार। ऊपर वाला क्या था, पॉजिटिव सी बार, तो सेविंग वाला क्या होगा, नेगेटिव सी बार। समझ आ रहा है यहां तक तो कोई तकलीफ नहीं है। अच्छा, तो आप अब ये आप मत लिखना, जो मैं हाथ का निशान बना रहा हूं ये आपके लिए नहीं है। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि मेरा Savings Curve, क्या मैं ये कह सकता हूं कि मेरा Savings Curve यहां से स्टार्ट होगा? बोलो हां कि ना।
क्या मैं कह सकता हूं कि मेरा Savings Curve यहां से स्टार्ट होगा? हाँ, तो स्टार्टिंग पॉइंट तो अपने को पता चल गया, ठीक है, क्लियर है। अब यहां से स्टार्ट होने के बाद बस आप देखते रहना, करना कुछ मत, वो ऐसे ऊपर जाएगा, वो ऐसे ऊपर जाएगा, वो ऐसे ऊपर जाएगा, वो ऐसे ऊपर जाएगा, वो ऐसे ऊपर जाएगा। वो कैसे ऊपर जाएगा ये मुझे कैसे पता? बात समझ आ रही है? मुझे स्टार्टिंग पॉइंट तो पता है, लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट के बाद वो कैसे ऊपर जाएगा मुझे ये तो अभी तक तो नहीं पता ना, फिलहाल अभी तक तो नहीं पता। तो सर ये सब हटाओ, ठीक है, ये सब हटा देते हैं भाई, अभी तक तो हमको नहीं पता। तो अब हम क्या करें, हम तो फंस गए। अब अब हम क्या करें बताओ मैडम, आप तो होशियार हो। तो कीन्स महोदय कह रहे हैं कि इनकम कर्व का सहारा ले लीजिए, ऐसा कीन्स ने कहा। तो एक बार पिछली क्लास में चलते हैं और एक बार इनकम कर्व देखते हैं। इनकम कर्व कौन सा था? मैं हरे, अ, नीले रंग से हाईलाइट कर रहा हूं। इनकम कर्व होता है एएस का कर्व, क्योंकि एएस के कर्व को आपको लास्ट क्लास में क्या बताया था, एएस के कर्व को आप क्या भी बोलते हो, इनकम कर्व बोलते हो, बोलते हो ना, बोलते हो। तो एएस का कर्व जो होता है या जो इनकम का कर्व होता है बेसिकली वो कहां से शुरू होता है? ओरिजिन से, देखो काले रंग का, और उसके बाद वो कांस्टेंट रेट से ऊपर बढ़ता है। तो इनकम का कर्व जो होता है उसके लिए मुझे कभी भी वैल्यूज की जरूरत नहीं होती। अब ध्यान से सुनना, अब आज आपको एक नई चीज भी बताऊंगा क्यों, पहले मुझे बनाने देना फिर बनाना बाद में। इनकम के कर्व के लिए मुझे कभी भी वैल्यूज की जरूरत नहीं होती। रीजन बीइंग, इनकम का कर्व हमेशा कहां से शुरू होगा? ओरिजिन से, और उसके बाद वो जब भी ऊपर बढ़ेगा वो पता है कितने डिग्री का एंगल बनाता है? 45 डिग्री का। तो ये आपने नई बात अभी-अभी जस्ट सीखी कि इनकम का कर्व बनाने के लिए you never need any values. तो वो आपको वैसे ही पता है अपने आप कि इनकम का कर्व तो हमेशा ओरिजिन से शुरू होगा और वो ऊपर कैसे बढ़ेगा, कांस्टेंट रेट से 45 डिग्री एंगल के साथ। तो हमने क्या करा, हमने गिवन वाले Consumption Curve के साथ एक अपना कर्व खुद बना लिया। कौन सा कर्व खुद बना लिया? इनकम कर्व। तो अब आप ये भी बना लो। तो हमने एक इनकम कर्व खुद बना लिया और जिसके बारे में हम जानते हैं कि वो 45 डिग्री होता है। तो तारा लगा देता हूं इस 45 डिग्री पे, क्योंकि ये नई बात आपने अभी अभी सीख ली। तो इनकम कर्व जो होता है वो 45 डिग्री होता है। तो उसके लिए हमें कभी भी वैल्यूज की जरूरत नहीं है, वो तो हम अपने आप बना सकते हैं जीरो से शुरू करके 45 डिग्री लाइन। अच्छा, अब सर इससे अब क्या होगा? तो एक काम करते हैं, पहले इस पॉइंट को कुछ नाम दे देते हैं। इस पॉइंट को मैं बी नाम दे देता हूं, क्योंकि अभी तक हमने बी किसी को डिनोट नहीं करा, तो इसको हम नाम दे देते हैं बी। तो अब क्या होगा, उससे क्या होगा?
चलो तो एक बच्चे, ठीक है, तो अब कई बच्चों की बुद्धि चल पड़ी। बी पॉइंट जो है, क्या मैं ये कह सकता हूं कि बी पॉइंट वो वाला पॉइंट है जो आपने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि बी पॉइंट का मतलब है कि यहां पे इनकम और कंजम्पशन बराबर हैं, वाई और सी दोनों बराबर हैं, और वाई और सी जो दो, दोनों बराबर होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? ब्रेक इवन पॉइंट कीन्स के हिसाब से। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि बी वाला पॉइंट ब्रेक इवन पॉइंट है? क्या ये कह जा सकता, कहा जा सकता है कि बी वाला पॉइंट ब्रेक इवन पॉइंट है, है ना? ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा था लास्ट क्लास में कि ब्रेक इवन पॉइंट पर अगर इनकम और कंजम्पशन जहां दोनों बराबर होते हैं तो सेम कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल पर क्या होना जरूरी है? सेविंग जीरो होना जरूरी है। वेरी गुड। तो इसका मतलब सेविंग्स का इस बिंदी पर जीरो होना अनिवार्य हो गया, मतलब कंपलसरी हो गया। अगर वो यहां जीरो नहीं हुई तो गड़बड़ हो गई, बात सही है। तो इस बिंदी को नाम दे देते हैं हम बी डैश, क्योंकि बी तो ऊपर दे चुके, तो इस बिंदी को नाम दे देते हैं बी डैश। तो हमें यह पता है कि ये वो बिंदी है जहां पर सेविंग्स का जीरो होना कंपलसरी है। ये वो लेवल ऑफ इनकम है, ये वो लेवल ऑफ इनकम है जहां पे सेविंग्स का जीरो होना अनिवार्य है, कंपलसरी है, क्योंकि इसी सेम इनकम लेवल पे ऊपर कंजम्पशन और इनकम बराबर हो रहे थे। तो अगर मैं हल्का सा भी पहले या हल्का सा भी बाद में कर दूंगा तो कॉन्सेप्चुअली गलत हो गया वो। तो ये बात भी सही हो गई। इसका मतलब saving curve B dash point पे आना चाहिए, वो इसको छोड़े बिना कहीं और से निकल नहीं सकता। यहां तक ओके है सब बच्चों को? तो अब तो आप महारथी चैंप बच्चे हो। तो जब हमें दो बिंदु पता चल गए किसी भी लकीर को खींचने के कि पहला स्टार्टिंग बिंदु है ए डैश और दूसरी बिंदी है बी डैश जहां से उसको पास होना है। तो अब जैसे मैं एक बार बना के दिखाता हूं, तो क्या मेरा Savings Curve ऐसे बनेगा? नहीं। क्या मेरा Savings Curve ऐसे बनेगा? नहीं, क्योंकि हमको पता है उसको बी डैश पे तो आना ही आना चाहिए और वो स्ट्रेट लाइन ऊपर बढ़ता है। तो इससे मुझे क्या पता चल गया कि मेरा Savings Curve कैसा बनेगा? ओहो सर ऐसा बनेगा। समझ गए ना, भावनाओं को समझ रहे हो? ये लो, ऐसा बनेगा। तो मेरा Savings Curve कैसा बनेगा? ए डैश से शुरू होगा और बी डैश को भी पार करते हुए सीधा ऊपर चला जाएगा। तो हमने Consumption Curve की मदद से देखो Savings Curve डिराइव कर लिया। तो ये अब हम नीचे की तरफ बना सकते हैं। तो ये हमारा Savings Curve डिराइव हो गया Consumption Curve की मदद से। तो ये टॉपिक था जिसको हमने अभी सिर्फ समझा है अपनी भाषा में।
तो अब मेन काम है इसका अंग्रेजी लिखने का, तो आप इसी के नीचे अब पूरे डायग्राम के बाद लिखो, सबसे पहले फर्स्ट एरो डाल के, ताकि एग्जाम में भी आप लिख सको। अच्छा, सबसे पहले एक काम करते हैं, इसमें भी क्योंकि दो डायग्राम बना रहे हैं ना हम, तो पहले डायग्राम को आप नाम दे दो फिगर वन। तो जब हम फिगर वन का रेफरेंस यूज करेंगे तो मतलब ऊपर वाला डायग्राम, और दूसरे डायग्राम को क्या नाम दे दो, फिगर टू। तो जब हम नीचे वाले डायग्राम का रेफरेंस यूज करेंगे तो फिगर टू लिख देंगे अपनी अंग्रेजी में, तो इसलिए ये भी नाम देना जरूरी हो गया। तो अब हम लिखते हैं अंग्रेजी। In figure one AC is the consumption curve. In figure 1, AC is the consumption curve and OY is the income curve. Bracket में लिख लो 45 डिग्री लाइन, 45 डिग्री लाइन। चेक कर लेते हैं, मैं हर चीज चेक करवाऊंगा, पूरी संतुष्टि आपको मिलनी चाहिए। तो फिगर वन में अभी मैंने दो रेफरेंसेस पकड़े हैं, एक पकड़ा है एसी और एक पकड़ा है ओवाई। तो फिगर वन में वो कह रहा है, चेक कर लो फिगर वन में कि एसी जो है वो Consumption Curve है, वो क्लियर हो गया हरे रंग वाला, और ओवाई जो है वो इनकम कर्व है 45 डिग्री लाइन वाला। तो हमने फिगर वन का रेफरेंस ले लिया, ठीक है। उसके बाद सेकंड एरो।
हेलो बच्चों, बच्चों क्या आपका भी सपना है चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने का और आप चाहते हैं अपनी सीए की जर्नी मेरे साथ यानी कि हमारी पूरी आरकेजी टीम के साथ कंप्लीट करना? तो आपको करना है सिर्फ एक काम, आरकेजी ca classes के ऐप को आज ही डाउनलोड कीजिए। यहां पर आपको ca foundation, सीए इंटर और सीए फाइनल की आपकी कंप्लीट जर्नी की गाइडेंस मिलेगी। आरकेजी के साथ अपनी सीए की तैयारी करने के लिए आपको मिलते हैं दोनों ऑप्शंस, यानी कि अगर आप ऑनलाइन घर बैठे तैयारी करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, और अगर आप ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में आकर अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। लेकिन आपको करना है सिर्फ एक काम, आरकेजी ca classes के ऐप को आज ही डाउनलोड करें। इसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो सभी प्यारे प्यारे बच्चों को मेरी तरफ से बहुत बहुत बेस्ट विशेस। आई होप आपकी सीए की जर्नी बहुत अच्छी रहे और आप एक बहुत अच्छे सक्सेसफुल चार्टर्ड अकाउंटेंट बन के निकले।
सेकंड एरो में लिखना है we know that, we know that savings is the difference between income and consumption.
That is S is equals to Y minus C, that is S is equals to Y minus C. तो इसमें हमने कोई फिगर का रेफरेंस ही नहीं लिया, तो इसमें मुझे कुछ दिखाना नहीं है, बस आपसे पूछना है कि क्या आप इससे सब एग्री कर रहे हो। लास्ट क्लास में आपको सिखा चुके हैं कि सेविंग्स जो होता है वो इनकम माइनस कंजम्पशन एक मतलब फॉर्मूला बेसिक होता है, उससे हम वही लिख रहे हैं कि we know that saving is the difference between income and consumption. फिर इसी के कॉन्टिन्यूएशन में लिखना है when income is equals to zero, या थर्ड एरो बना के लिखना, सॉरी थर्ड एरो बना लेना, when income is equals to zero comma consumption is, बताओ क्या था हमारा रेफरेंस पॉइंट इस डायग्राम में, फिगर वन में इनकम अगर जीरो होगी तो हमारा कंजम्पशन क्या लेवल होगा, ए, तो हम बोलेंगे ओ ए। तो इनकम जीरो होगी तो हमारा कंजम्पशन क्या लेवल होगा, ओ ए। क्लियर? तो यही लिखना है। तो when income is equals to zero consumption is O A, और ओ ए के ब्रैकेट में लिख लो that is क्या होता है ओ ए, हाँ मतलब autonomous consumption, that is autonomous consumption C bar, ठीक है, फुल स्टॉप। दस, दस the corresponding level, thus the corresponding level of saving, thus the corresponding level of savings, corresponding level of savings को आप थोड़ा सा मतलब अंडरलाइन या हाईलाइट कर लेना। Thus the corresponding level of savings is, बताओ क्या वो कह रहा है कि जब इनकम जीरो है तो कंजम्पशन ओ ए है, तो कह रहा है इसीलिए सेविंग्स का कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल, इसका मतलब वो कह रहा है जब इनकम जीरो होगी तो सेविंग का कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल क्या होगा, O A dash. Very good, clear हो गया सबको, परफेक्ट। तो यही लिखना है, thus the corresponding level of savings is O A dash, और ब्रैकेट में आप लिख सकते हो फिगर टू, मतलब ताकि एग्जामिनर को दिख जाए ना ओ ए डैश, पता चला वो ऊपर के डायग्राम में ओ ए डैश ढूंढ रहा है कि ये कहाँ है ओ ए डैश, तो ओ ए डैश कहाँ पे, फिगर टू में। यहां तक क्लियर हो गया कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल। तो ये कौन सा पॉइंट था ये भी दिखा देता हूं डायग्राम पे। तो ये ए डैश कौन सा पॉइंट था, Savings curve का स्टार्टिंग पॉइंट। तो इसका मतलब मुझे ए डैश बिंदी से क्या पता चल गया कि मेरा सेविंग कर्व कहां से शुरू होगा, ए डैश से शुरू होगा। तो ये बात हम अब लिख लेते हैं इसी के नीचे, hence, hence A dash is the starting point, hence A dash is the starting point of savings curve. तो हम पहले पड़ाव तक तो पहुंच गए, यानी कि हमने स्टार्टिंग पॉइंट तो निकाल लिया शुरू की अंग्रेजी तक। यहां तक सब बच्चे एग्री कर रहे हैं, सबको समझ आ गया। फिर इसके बाद नेक्स्ट एरो डाल के फिर हमने क्या करा वो लिखते हैं। नेक्स्ट एरो में एट पॉइंट बी ब्रैकेट में फिगर वन, कह रहे हैं पॉइंट बी पर, at point B comma income and consumption, income and consumption are equal, that is, बताओ कौन सा point, break even point, that is break even point. तो पहले यहां तक दिखा देता हूं। कह रहा है at point B figure one पे income and consumption are equal, that is break even point. तो पहले यहां तक चेक कर लेते हैं जो लिख रहे हैं अंग्रेजी। तो बी पॉइंट चेक करो फिगर वन पे, बी पॉइंट चेक कर लिया आपने फिगर वन पे, तो कह रहा है at point B income and consumption are equal, that is break even point. ठीक है, तो बताओ आप तब तक ओरली हिंदी में बताओ, तो वहां पे उससे क्या पता चला था हमें कि सेविंग जीरो होने चाहिए। तो बस ये लिखते हैं आगे। तो at point B figure one income and consumption are equal, that is break even point, full stop. Therefore, therefore savings will be zero at corresponding level of income. तो कह रहे इसीलिए सेविंग्स जीरो होंगी कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल ऑफ इनकम पे। अब ब्रैकेट में बताओ वो कौन सा पॉइंट आ रहा था, बी डैश, बिल्कुल सही। तो ब्रैकेट में लिख लेते हैं B dash in figure two. तो बिल्कुल क्लियर हो रही है कहानी, क्रिस्टल क्लियर। तो saving will be zero at corresponding level of income, B dash. तो बी डैश पॉइंट पर सेविंग जीरो हो गई। तो हमें दूसरा पॉइंट भी पता चल गया था बी डैश वाला। तो यहां तक भी हम पहुंच चुके हैं, हमें स्टार्टिंग पॉइंट पता चल गया ए डैश और हमें बी डैश भी पता चल गया। फिर लास्ट हमने कर्व कैसे बनाया या कैसे बनाते हैं लाइन को, दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करके एक ला-, लकीर खींच दी, तो सेविंग कर्व डिराइव हो गया। तो लास्ट एरो डाल के बस यही लिखना है। तो लास्ट एरो में लिख लेंगे we shall join, we shall join A dash and B dash and extend this line to get savings curve. तो we shall join A dash and B dash, इसको आप थोड़ा अंडरलाइन कर लो क्योंकि मेन चीज यही है। तो A dash और B dash को हम ज्वाइन करेंगे और उसको एक्सटेंड कर देंगे तो ऑटोमेटिकली हमें क्या मिल गया, Savings Curve मिल गया। तो ये पूरे स्टेप्स बन गए जो हमको करने थे। तो क्लियर हो गया सब बच्चों को अच्छे से स्टेप्स। तो ये बेसिकली थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो हमें करना था। अब अगला टॉपिक जो है वो इसका उल्टा टॉपिक है, तो वो हमारे लिए आसान होगा। अगला टॉपिक क्या होगा, derivation of consumption curve from savings curve. तो उसको हम थोड़ा सा पेज पे कर लेंगे और लिख लेंगे सारा। तो बस ये दोनों आज मेन टॉपिक्स हमको करने थे। तो अब इसी के नीचे आप अगला सितारा डाल के हेडिंग डाल लेना, derivation of consumption curve, derivation of consumption curve from savings curve. ठीक है, तो सेम कहानी, मतलब वही कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, चार नंबर या छह नंबर में हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं पूछे जाने के, तो हम इसको दोबारा से मार्क कर लेते हैं। चलो, तो इस बार पहले स्टार्टिंग वही करते हैं, दो डायग्राम बनाएँगे, पहले फर्स्ट डायग्राम बना लेते हैं। तो इस बार क्या है स्टोरी, क्या है स्टोरी समझ आ गई आपको? इस बार स्टोरी ये है कि हमें Savings Curve गिवन है और हमको Savings Curve से क्या निकालना है, Consumption Curve. ठीक है ना, तो स्टोरी जो है वो हमारी सेम हो जाएगी पुरानी वाली थोड़ी थोड़ी। चलो, तो एक्स एक्सिस पर लिख लो इनकम और वाई एक्सिस पर लिख लो सेविंग्स। तो एक्स एक्सिस पर इनकम, वाई एक्सिस पर सेविंग्स, और हमें दे रखा है एक Savings Curve गिवन होगा, तो Savings Curve बना लेते हैं हम। Savings Curve कैसा होगा जी, नीचे से शुरू होगा ए से, और ये बन गया हमारा Savings Curve एस। तो ये हमें गिवन है, या बेसिकली ये हमारा स्टार्टिंग गिवन है Savings Curve. तो अब इसकी मदद से हमको निकालना है Consumption Curve. तो हमको क्या करना पड़ेगा, अब सबसे पहले नीचे पहले बिल्कुल सेम एक डायग्राम बनाना पड़ेगा। तो हम बिल्कुल इसी के नीचे, एग्जैक्ट नीचे एक डायग्राम बना लेते हैं।
ओरिजिन एक्स एक्सिस पर इनकम और वाई एक्सिस पर कंजम्पशन। चलो तो अब पहले ओरली डिस्कस कर लेते हैं स्टेप्स, फिर अंग्रेजी में आपसे लिखवा लूंगा। तो सबसे पहले बताओ कि अब हम क्या करें, स्टार्टिंग कैसे करें, क्या पता चल रहा है हमको? नहीं, स्टार्टिंग पहले बताओ। हाँ, तो इस बार स्टार्टिंग ऐसी करेंगे कि सेविंग्स में अगर नीचे का हिस्सा ओ ए जो है, जो माइनस सी बार होता है, तो इससे हमें क्या पता चल गया कि कंजम्पशन की स्टार्टिंग कहां से होगी, ओ ए डैश से होगी, यानी कि पॉजिटिव जोन में उतना ही एग्जैक्टली ऊपर से होगी। यानी कि कंजम्पशन जो मेरा स्टार्ट होगा वो कहां से स्टार्ट होगा, वो मेरा ओ ए डैश से स्टार्ट होगा। तो मुझे एक तरह से ये पता चल गया, ठीक है, मैं लिख देता हूं, आप चाहें लिखो ना लिखो। तो मुझे पहले स्टेप में ये पता चल गया कि कंजम्पशन का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है। तो कंजम्पशन का स्टार्टिंग पॉइंट पता चल गया, समझ गए स्टेप? क्योंकि जितना सेविंग्स नेगेटिव होता है उतना ही कंजम्पशन क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो सेविंग्स अगर ओ ए नेगेटिव था तो कंजम्पशन कितना पॉजिटिव होगा, ओ ए डैश पॉजिटिव होगा। तो हमारा कंजम्पशन का स्टार्टिंग पॉइंट हमें पता चल गया। ओके, अब यहां से Consumption Curve ऐसे जाएगा कि ऐसे जाएगा कि ऐसे जाएगा कि ऐसे जाएगा कि ऐसे ऊपर जाएगा, हमें कैसे पता चलेगा? बात समझ आ रही है, हमें कैसे पता चलेगा? तो बताओ कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा? इनकम कर्व बनाना पड़ेगा पहले, क्योंकि वो तो 45 डिग्री है, उसके लिए तो हमें कोई वैल्यूज की जरूरत नहीं है। तो एक इनकम कर्व बना लेते हैं जी। तो ये बन गया जी इनकम कर्व 45 डिग्री। चलो, तो बच्चों ने कहा एक इनकम कर्व बना लो, ठीक है। फिर अब इनकम कर्व बना लिया, अब क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप? अब Savings Curve में एक पॉइंट यहां पर ऐसा आ रहा है जहां सेविंग्स क्या है, जीरो। इस पॉइंट को मान लो हमने नाम दे दिया बी पॉइंट। तो सेविंग्स अगर बी पॉइंट पर जीरो है तो इसका मतलब बी पॉइंट क्या होगा, ब्रेक इवन पॉइंट होगा। तो वो हमको पता है, वो तो Savings Curve तो गिवन है हमारे पास, तो बी पॉइंट हमारा क्या होगा, ब्रेक इवन पॉइंट होगा। तो इससे हम क्या पता लगा सकते हैं कि कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल पर कंजम्पशन और इनकम बराबर होनी चाहिए। तो अब हम इसका कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल नीचे लेकर आते हैं, तो आप भी नीचे ले आओ कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल। तो नीचे आ गए, नीचे आ गए, नीचे आ गए, कॉरेस्पॉन्डिंग लेवल में नीचे आ गए, नीचे आ गए। तो इसने y को यहां पे टच कर दिया, इसने y को यहां पे टच कर दिया, ठीक है। इसको मान लो तो नाम दे देते हैं b डैश। इसका मतलब इस बिंदी पर, इस बिंदी पर इनकम और कंजम्पशन बराबर होने चाहिए, मतलब कंपलसरी हो गई ना ये तो बात अब, क्योंकि ये पॉइंट कौन सा पॉइंट है, ब्रेक इवन पॉइंट है। अगर यहां पर इनकम और कंजम्पशन बराबर नहीं हुए तो गड़बड़ है, गलत है। यहां तक क्लियर हो गया पॉइंट। तो इसका मतलब B dash point corresponding level पर आ गया, यहां तक ओके हो गया, ठीक है। अब अगला स्टेप क्या, ज्वाइन करेंगे किन्हें, ए डैश और बी डैश को, और एक्सटेंड कर देंगे लाइन को। ये बन गई अंग्रेजी। तो ए डैश को और बी डैश को ज्वाइन कर दिया और ये बन गई लाइन, तो इसका नाम आ गया सी। तो हमने देखो डिराइव कर लिया Consumption Curve, ठीक है। तो आपका शायद गलत बना होगा ऐसा मुझे लग रहा है, थोड़ा फीलिंग से आ रही है, है ना, क्योंकि ये पहली बार में सटीक नहीं बन पाता, इसके लिए प्रैक्टिस चाहिए थी, मैंने आपको पहले भी कहा था। तो कोई बात नहीं, लेकिन आप समझ गए कि ऐसा Consumption Curve डिराइव हो गया। चलो, तो इसकी अंग्रेजी आपको लिखनी है, वो आपका होमवर्क है बस, मतलब होमवर्क मतलब अपने आप लिखनी है। समझ गए अंग्रेजी क्या लिखनी है, ठीक है बस। तो यही थे दोनों टॉपिक।
तो ये था बच्चों आज के हमारे इस लेक्चर में। आई होप आपको पूरा वीडियो लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। मुझे प्लीज कमेंट करके बताना कि आपको इस टॉपिक में कौन-कौन सी चीजें आसान लगी या कोई मुश्किल चीज जो आपको इस लेक्चर में लगी तो वो भी प्लीज मुझे मेंशन करके नीचे जरूर बताना। क्या बच्चों के पांच नंबर कट जाएंगे बोर्ड्स में? किस बात के? मतलब जब ये पढ़ाई के अलावा ब्रेक लेते हैं तो इंस्टाग्राम पर टाइम वेस्ट करते हैं और अभी तक मेरे को फॉलो नहीं करा है, तो ठीक है बच्चों के कटने तो पांच नंबर क्या होता है। और कल को जब ये पढ़ लिख के अच्छा कॉलेज जाएंगे, अपना प्रोफेशनल सर्कल बढ़ाना होगा, तो लिंक्डइन पर भी अभी मेरे को फॉलो नहीं कर रहे, तो ठीक है इनका सर्कल छोटा रह जाएगा, मुझे क्या है। motivation चाहिए हाँ बच्चों को, तो motivation के लिए मेरे ट्वीट तो फॉलो करते ही होंगे, क्या नहीं करते? तो ठीक है बच्चों की मर्जी, इनके नंबर भी कटेंगे ना, इनको motivation मिलेगी ना, इनका प्रोफेशनल सर्कल बड़ा होगा, ठीक है कोई बात नहीं।